Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हरिप्रिय पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के रिज़ल्ट के बारे में कि रिज़ल्ट जो है किस दिन आएगा। तो देखिए, जो डेट है वो फाइनल हो चुकी है और आपका रिज़ल्ट जो है जिस तारीख को आएगा अभी हम बात करेंगे। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। अभी तो भर्ती की शुरुआत है, बहुत सारी अड़चनें आने वाली हैं, तो उन सभी अड़चनों से कैसे हम लोग बाहर निकलेंगे उससे जानने के लिए चैनल से जुड़े रहिए। तो शुरू करते हैं आज की अपनी न्यूज़ कि रिज़ल्ट कब आएगा। तो न्यूज़ को देख लेते हैं। देखिए, न्यूज़ है उत्तर प्रदेश उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के रिजल्ट की तारीख पर जो है मोहर लग चुकी है। उनहत्तर हज़ार पदों पर हुई शिक्षक भर्ती का रिजल्ट जो है बुधवार को अपलोड कर दिया जाएगा, यानी तेरह मई को जो है ये रिजल्ट जो है आपको ऑनलाइन जो है दिखना स्टार्ट हो जाएगा। आगे की न्यूज़ है, सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी अनिल भूषण चतुर्वेदी ने नव भारत टाइम ऑनलाइन से कहा है, शिक्षक भर्ती का रिजल्ट तैयार हो चुका है। मंगलवार को शासन की एक बैठक होगी। आयोग की ओर से रिजल्ट जो है मंगलवार को जारी कर दिया जाएगा और इसे एनआईसी Lucknow के पास भेज दिया जाएगा। बुधवार को रिजल्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाएगा। हिंदी साहित्य के तीन प्रश्नों पर अनिल भूषण चतुर्वेदी ने कहा है, इस संबंध में परीक्षा समिति निर्णय लेगी कि इन प्रश्नों पर सभी को समान अंक दिए जाए या इन्हें मूल्यांकन से बाहर कर दिया जाए। एक बात मैं आपको बता दूं, एक सौ सैंतालीस अंक पर जो है आपका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं होगा, डेढ़ सौ अंकों पर ही डिक्लेयर होगा। ठीक है, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। और तीन अंक जो है वो सभी को समान मिलेंगे। आगे है, यूपी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का रिजल्ट तेरह मई को ऑफिशियल वेबसाइट, ये जो वेबसाइट है आपकी, इस पर जारी कर दिया जाएगा। उम्मीदवार इस वेबसाइट से अपना रिजल्ट जो है चेक कर सकेंगे। यानी कल जो है बारह मई है, बारह मई मंगलवार को रात्रि, मतलब मंगलवार के दिन जो है कह सकते हैं ऑफलाइन जो है आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। उसके बाद जो है साइट पर अपलोड हो जाएगा इस साइट पर, और इस साइट पर जो है आप तेरह तारीख को जो है देख सकते हैं। यही आज की न्यूज़ थी कि जो आपका रिजल्ट है वो आप तेरह मई को जो है ऑनलाइन देख सकते हैं। बाकी मैं आपको बता दूं, देखिए सुप्रीम कोर्ट में जो है वो याचिका दाखिल कर दी गई है, तो ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा भर्ती पर। अगर रिजल्ट जो है तेरह मई को आ जाता है तो कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। भर्ती जो है अपने नियत समय पर हो जाएगी, बीस से बाईस दिन में। ठीक है, वैसे तो कहा गया था कि सात दिन में हो जाए, लेकिन सात दिन में कहाँ होना है, मतलब कह सकते हैं सात दिन में कहा गया था कि भर्ती प्रक्रिया को शुरू कर दिया जाए, तो भर्ती प्रक्रिया जो है आपकी सात दिन में शुरू हो जाएगी। ठीक है, और देखते हैं धीरे धीरे जल्दी है, जल्दी जल्दी जो है ये प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। तो तेरह मई को जो है आप जो है इस साइट पर रिजल्ट देख सकते हैं। ठीक है, और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। Thank you friends.